Hi guys, welcome back to my channel. I hope आप लोग ठीक ठाक होंगे। आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि फ्रेंच यूनिवर्सिटीज़ में जो है वो एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं। France में जो है वो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, मतलब मोर देन हंड्रेड यूनिवर्सिटीज़ हैं, हंड्रेड्स ऑफ यूनिवर्सिटीज़ हैं, मुझे ऐसा कहना चाहिए, जिनमें बहुत सारी पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ भी हैं और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी हैं। तो पब्लिक और प्राइवेट का फ़र्क ये है कि अगर आपका एडमिशन पब्लिक यूनिवर्सिटी में होता है तो आपको मिनिमम फ़ीस जो देनी होती है ना पर ईयर, वो टू फिफ्टी यूरोज़ देनी पड़ती है। और अगर आपका प्राइवेट यूनिवर्सिटी में होता है तो आपकी फ़ीस जो है वो स्टार्ट होती है फाइव हंड्रेड या थाउजेंड यूरो से, और वो maximum of twenty thousand per year भी हो सकती है। तो सिंपली आपने इतूदीज़ इन France की वेबसाइट पे जाना है, वहाँ से फिर आपने एडमिशन अप्लाई करना है। लास्ट ईयर भी हमने बहुत ज़्यादा बोला था कि भाई आप France के लिए अप्लाई करो, France के लिए अप्लाई करो, लोगों ने अप्लाई नहीं किया था। तो इस ईयर I hope कि ये हमारी प्लेलिस्ट की पहली वीडियो होगी Study in France को लेकर, कि जिसमें हम सारी वीडियोस में डिटेल में एक एक चीज़ को कोशिश करेंगे कि एक्सप्लेन करें, एडमिशन, फिर बैंक स्टेटमेंट, फिर दूसरी जो चीज़ें होती हैं एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे। इतूदीज़ इन France पर आप अप्लाई कर सकते हो और ये एडमिशन जो है वो अक्टूबर के स्टार्ट से स्टार्ट हो गए हैं और इनकी जो लास्ट डेट है वो लास्ट डेट है जनवरी, मतलब जनवरी के एंड तक आपके पास ऑप्शन है कि आप अप्लाई कर सकते हो इतूदीज़ इन France पर। और इसके बाद ऐसा होता है कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो है ना वो अलग से एडमिशन्स देती हैं कि जिसके लिए आपने उनकी वेबसाइट पे जाना पड़ता है और वहाँ से एक एक करके अपना कोर्स या अपना प्रोग्राम ढूंढ के फिर अप्लाई करना पड़ता है। तो उस ख्वारी से भी बच्चों सिंपली आज भी एतूदीज़ इन France पे जाओ और अप्लाई करो। देखो सबसे अच्छी बात जो है ना France की वो ये है कि आपको इसके लिए IELTS नहीं चाहिए होता। इटली के लिए होता है कि आपने IELTS भी देना है, आपने बैंक स्टेटमेंट भी देनी है, उसके साथ ये भी देना है, वो भी देना है, फलां फलां फलां। तो सिंपली IELTS नहीं देना। अगर आपके पास IELTS है France के लिए तो बहुत अच्छी बात है। देखो France में ना आ, आपका वीज़ा रेशो बहुत अच्छा होता है, वीज़ा इजीली लग जाता है। लेकिन उसमें ये होता है कि मोस्टली मोस्टली आपके पास स्कॉलरशिप्स नहीं होती हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान होते हैं कि यार हम स्कॉलरशिप्स हमारे पास नहीं होंगी तो हम क्या करेंगे। देखो स्कॉलरशिप नहीं होती तो उसके अलावा आपके पास बहुत सारे बेनिफिट्स भी होते हैं। अगर मैं खुद वहाँ पर दस महीने एक साल रह कर आया हूँ France में, तो मैं आपको बताऊँ तो उसमें बेनिफिट्स ये होता है कि वहाँ आप जिस भी घर में रह रहे होते हो, ऑब्वियस सी बात है कि आपके पास हाउस कॉन्ट्रैक्ट होता है। जब आप हाउस कॉन्ट्रैक्ट, वहाँ की एक वेबसाइट होती है, जिस तरह यहाँ पर काफ होता है ना, तो वहाँ पर भी काफ होता है। तो जब आप काफ पे अप्लाई करते हो तो जितना भी आपका रेंट है समटाइम्स आपको ऑलमोस्ट हाफ वापस मिलता है। अब आपकी इनकम कितनी है, आपके एक्सपेंसेस कितने हैं, आपका रेंट कितना है, तो वो इन सबको कैलकुलेट करते हैं और उसमें से एक अच्छी सी अमाउंट आपको वापस कर देते हैं। जैसे मैं बताता हूँ, मेरा एक दोस्त था, आ, उसका रेंट था फोर सेवेंटी, फोर सेवेंटी रेंट था, जिसमें से वन एटी उसको काफ से वापस मिलता था। और उसका सिंगल रूम था, सिंगल रूम स्टूडियो टाइप, जिसमें आपका बाथरूम किचन सब आपका अपना होता है, अकेले बंदे होते हो आप। तो अंदाज़ा लगाओ आपको इतना वापस मिल रहा है। और उसके अलावा जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए मतलब आ, क्या कहते हैं, बॉक्स कहते हैं फ्रेंच में। अगर आप गूगल करो तो जैसे मैंने एक वीडियो भी बनाई थी कि फ्री फूड मिलता है, जिस तरह फ्री फूड मिलता है इसी तरह आप अपनी यूनिवर्सिटी से या अपने जो डिपार्टमेंट होता है वहाँ से आप रिक्वेस्ट कर सकते हो। जैसे मैं सोरबोन में था तो सोरबोन में ये ऑप्शन था कि अगर आपके पास आपका कोई इशू है, कोई मसला है, पैसों का मसला है, आपके एक्सपेंसेस कम हैं, तो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हो। आपको ईजिली लोन्स भी मिल जाते हैं, ईजिली आपको पैसे भी मिल जाते हैं, मंथली कुछ नहीं तो दो तीन सौ रुपये आपको आराम से मिल जाते हैं। यहाँ पर इटली में ये वाले बेनिफिट्स आपके पास बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको मैं बताऊँ कि इटली इटली की लाइफ और France की लाइफ अगर आप कंपेयर करने का बोलो तो मैं France की लाइफ पहले बताऊंगा, इटली की लाइफ बाद में। यहाँ पर अगर आपके पास स्कॉलरशिप नहीं है, दिन भर आप ग्लोबो के हो जाते हो और पढ़ाई आपसे होती नहीं है। तो France इस हिसाब से मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मैं खुद एक साल वहाँ गुजार कर आया हूँ, तो इसलिए इतनी तारीफ़ कर रहा हूँ उसकी। France में ऐसा होता है ना कि जिस तरह इटली की जो रीजनल स्कॉलरशिप्स हैं कि आपको हर रीजन की स्कॉलरशिप लाजमी मिलेगी, जैसे हमारे यहाँ एर्गो है, फिर किसी की डी एस यू है, तो किसी की कुछ है, तो वहाँ पर ऐसा नहीं होता है। वहाँ पर मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ में स्कॉलरशिप्स नहीं होती जिस तरह यहाँ पर पब्लिकली अनाउंस करते हैं, जैसे कि एफ स्कॉलरशिप है, एक्सलेंस स्कॉलरशिप है, एक आध स्कॉलरशिप ऐसी होती हैं। लेकिन आप जिस भी डिपार्टमेंट में अप्लाई करो वहाँ चेक करो कि आपके डिपार्टमेंट की कोई स्कॉलरशिप है या नहीं है। जैसे मैं फिज़िक्स का था तो हमारी क्लास में दस से बारह इंडियन स्टूडेंट्स थे और छः सात फ्रेंच थे, मतलब आधे इंटरनेशनल्स और आधे वहीं के लोग थे। उसके बावजूद भी हर स्टूडेंट के पास दस हज़ार यूरोस की स्कॉलरशिप थी। इसी तरह आ, मैं कुछ स्टूडेंट से भी मिला था, कुछ बायोलॉजी से रिलेटेड थे, मतलब बायोटेक्नोलॉजी और एक आध फील्ड्स के और स्टूडेंट से मेरी मुलाकात हुई, तो उनको भी स्कॉलरशिप्स मिल रही थी। आज जो आप France के बारे में सुनते हो ना कि आपको बिल्कुल भी स्कॉलरशिप नहीं मिलती, ऐसा नहीं है। आप अपने डिपार्टमेंट के पेज पर जाओ, अपने जो आपका डिपार्टमेंट है वहाँ पर चेक करो, या अपना जो कोर्स कोऑर्डिनेटर है उसको एक ईमेल लिखो, अच्छी सी डिटेल, अपनी सीवी, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स उसको भेजो। अगर कोई स्कॉलरशिप होगी वो आपको ज़रूर देगा। वहाँ पर प्रोफेसर के पास ये अथॉरिटी होती है कि वो आपको स्कॉलरशिप दे। अगर स्कॉलरशिप होगी तो दे देगा, आप बहुत ज़्यादा लकी हो। अगर नहीं देता है तो आपके पास इतने ऑप्शंस होते हैं कि आप वहाँ पर ना भूखे नंगे या कंगले नहीं होते हो। मतलब आप मंथली कहीं ना कहीं पार्ट टाइम जॉब करके अगर आप चार सौ यूरो भी बनाते हो ना तो आपका महीना सुकून से निकल जाता है, बहुत अच्छे से निकल जाता है। IELTS का सीन ये है कि अगर आपके पास IELTS होगा तो आप डिपार्टमेंटल स्कॉलरशिप के लिए जब अप्लाई करते हो ना तो आपके चांसेस उसमें थोड़े से बढ़ जाते हैं, क्योंकि जब आप डिपार्टमेंट की स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते हो या प्रोफेसर से रिक्वेस्ट करते हो तो ऑब्वियसली बात है प्रोफेसर आपकी प्रोफाइल देखेगा कि इसको इंग्लिश कितनी आती है या फिर इसकी सीवी कितनी अच्छी है या इसकी एकेडमिक रिकॉर्ड कितना अच्छा है। तो आपके एकेडमिक रिकॉर्ड के साथ साथ अगर आपके पास IELTS होगा तो इससे थोड़े से आपके चांसेस बढ़ जाते हैं। बात करें कि अप्लाई करने के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से चाहिए होते हैं, तो उन डॉक्यूमेंट में सबसे पहले जो होता है वो आपका पासपोर्ट होता है। ऐसा नहीं है कि पासपोर्ट आपको वीज़ा अप्लाई करते हुए चाहिए होगा, नहीं, पासपोर्ट आपको पहले भी चाहिए होता है। जब आप इतूदीज़ इन France की वेबसाइट पे अप्लाई करते हो तो वहाँ पर आपको अपने पासपोर्ट की डिटेल्स लिखनी होती हैं, अपना पासपोर्ट नंबर, और हो सकता है आपको वहाँ पर अपना पासपोर्ट भी अपलोड करना पड़े, तो आपके पास पासपोर्ट आपका पहले से होना चाहिए। तो उसके बाद आपकी जो है वो सीवी होनी चाहिए। सीवी जो आपको पता है आप यूरोप अप्लाई कर रहे हो France में, तो सीवी जो है आपकी यूरोपास होनी चाहिए। फिर उसके बाद आपके सारे ट्रांसक्रिप्ट्स होने चाहिए। अब बैचलर्स मास्टर्स के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो बैचलर्स की या फाइनल डिग्री होती है या फाइनल ट्रांसक्रिप्ट, फाइनल ट्रांसक्रिप्ट में आपकी सारी एक से लेकर सात सेमेस्टर जितने भी हैं उन सब की डिटेल्स होती हैं। अगर आपका वो है तो बहुत अच्छी बात है। और आपका फाइनल डिप्लोमा जो आपकी डिग्री है और आपका फाइनल ट्रांसक्रिप्ट जो आपकी फाइनल ट्रांसक्रिप्ट है, लेट्स से अगर आप ग्रेजुएट नहीं हो, अगर आप अपने सेवन सेमेस्टर में हो या आप अपने लास्ट ईयर में हो, अगर आप लास्ट ईयर में हो तो आप होप सर्टिफिकेट पे अप्लाई कर सकते हो, मतलब सेवन सेमेस्टर की ट्रांसक्रिप्ट अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ आप अपना होप सर्टिफिकेट अपलोड करो। आई होप कि आपको एडमिशन इस पर भी मिल जाएगा, मिलता है और बहुत से स्टूडेंट्स को मिला भी है। उसके बाद आपके आ जाता है टू रिकमेंडेशन लेटर्स। अब ये रिकमेंडेशन लेटर क्या होता है, देखो समटाइम्स आपको दो चाहिए होते हैं, समटाइम्स आपको तीन रिकमेंडेशन लेटर्स चाहिए होते हैं। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि यार फ्रेंच यूनिवर्सिटीज़ के लिए अगर आप France के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आप अपने पास तीन रिकमेंडेशन लेटर्स लिखो और किसी ऐसे प्रोफेसर से बनवाना जिनसे आपकी बात है, जिनसे आपकी सलाम दुआ है। क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है कि यहाँ पर जब आप अप्लाई करते हो ना तो France, और यहाँ पर आप जो है रिकमेंडेशन लेटर अपलोड करते हो, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ या कुछ पोर्टल्स ऐसे हैं, मतलब कुछ जगह ऐसी हैं कि जहाँ पर आपको जो प्रोफेसर की डिटेल पुट करनी पड़ती है कि मतलब प्रोफेसर का नाम, उसकी ईमेल और बाकी चीज़ें अपलोड करते हो। और कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो सिंपली आपसे कहती हैं कि अपलोड द पीडीएफ, जहाँ पर आपने प्रोफेसर की डिटेल लिखनी होती है ना, आप डिटेल लिखते हो तो वो वो यूनिवर्सिटी प्रोफेसर को ईमेल करती है जो बैक इन पाकिस्तान या आपकी कंट्री में आपकी यूनिवर्सिटी में जो प्रोफेसर है। तो अगर वो प्रोफेसर आपकी आपसे इतनी बात बात नहीं है और आपको वो रिकमेंड नहीं करेगा तो आपका एडमिशन सिक्योर नहीं हो सकता। तो एक चीज़ आपने नोट करनी है, तो वो यूनिवर्सिटीज़ जो है ना वो प्रोफेसर को अप्रोच करती हैं वो रिकमेंडेशन के लिए, तो ये चीज़ भी आपने नोट डाउन करनी है। उसके बाद फिर आपका आ जाता है लेटर ऑफ मोटिवेशन। तो लेटर ऑफ मोटिवेशन जो है आपको हर यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग चाहिए होता है। ऐसा नहीं है कि आप एक जनरलाइज बनाओ, एक जनरल लेटर मोटिवेशन बनाओ और हर यूनिवर्सिटी के लिए ठक से अपलोड कर दो, नहीं। तो इससे होता ही है कि आपके एडमिशन के चांसेस कम हो जाते हैं। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि जिस भी यूनिवर्सिटी के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, जिस भी प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो आप उसके लिए एक अच्छा सा लेटर ऑफ मोटिवेशन लिखो और फिर अप्लाई करो। ये जो डॉक्यूमेंट्स है अब तक मैंने आपको बताया, जिसमें आपका पासपोर्ट था, CV, transcript, degree, diploma, letter of motivation और रिकमेंडेशन लेटर, ये जो है वो आपके मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स हैं, ये आपके पास हर हाल में होने चाहिए। अगर इसके बाद कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जो आपके जो हैं वो एडमिशन में या फिर उसमें चांसेस बढ़ा देते हैं, उनमें से जो है वो आपके सर्टिफिकेट्स हैं। सर्टिफिकेट अगर आपके पास कौन कौन से होने चाहिए, अगर आपने कोई कम्युनिटी वर्क किया है या कोई वॉलंटरली कहीं पे काम किया है तो उसका सर्टिफिकेट है, या कोई आपने वर्कशॉप अटेंड की है या कोई सेमिनार या बूट कैंप्स अरेंज कराएं, कुछ भी किया है, तो ये चीज़ें जो है ना आपके एडमिशन में आपके चांसेस बढ़ा देती हैं। तो ये चीज़ आपके पास होनी चाहिए। और अगर इसके अलावा आपका कोई प्रोजेक्ट है, आपने कोई प्रोजेक्ट किया था या किसी के साथ कोलेब्रेशन की थी, यहाँ तक कि आपका थीसिस भी आप उसमें ऐड कर सकते हो, बैचलर्स का थीसिस भी। और उसके अलावा आपका कोई पेपर लिखा था, रिसर्च पेपर, भले वो पब्लिश हुआ हो ना हो, अगर ना भी पब्लिश हुआ हो तो आप उसको भी वहाँ मेंशन कर सकते हो और उसको भी अपलोड करोगे। तो इससे ये होगा कि आपके चांसेस जो है ना यहाँ से ऐसे ऊपर आ जाएंगे। देखो यहाँ पर एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात करने लगा हूँ, वो ये है कि आप जो है ना क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइज़ मत करना। अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स हैं आप आज ही अप्लाई करो। और उसके अलावा क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब ये है कि जैसे मैंने अभी बताया कि स्टूडेंट जो है एक जनरलाइज लेटर ऑफ मोटिवेशन या स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ बनाते हैं और हर यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई करते हैं। अगर आपने सीवी बनानी है तो अच्छी सी सीवी बनाओ, क्योंकि आपका वीज़ा लग रहा है, अगर आपकी स्कॉलरशिप लग रही है तो लाखों की स्कॉलरशिप होती है, तो उसके लिए आप बेकार सी सीवी नहीं बनाते। और अगर आपको कोई बंदा एक्सेप्ट कर रहा है, कोई लेना चाहता है, तो उसके लिए भी वो देखेगा ना यार इसको आता कितना है, इसके डॉक्यूमेंट्स कैसे हैं, इसकी सीवी कैसी है, एसओपी कैसी है। तो इन चीज़ों के बगैर तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो क्वालिटी पर बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ मत करो, एक अच्छी सी सीवी बनाओ, अच्छा सा लेटर ऑफ मोटिवेशन बनाओ और जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो अच्छे, रिकमेंडेशन लेटर तक भी मैं सजेस्ट करूँगा कि अच्छा सा बनाओ और उसके बाद एडमिशन ना हो आपका फिर हमें बताना। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, वस्सलाम।